सुप्रभात बच्चों, आज मैं 2020 का द्वितीय कार्यकाल आरंभ करने जा रही हूँ। द्वितीय कार्यकाल में आप आज पढ़ेंगे पाठ छः। पाठ छः में है टॉम सॉयर ना, कहानी का शीर्षक है टॉम सॉयर। इसके लेखक हैं मार्क ट्वेन। इनका जन्म 30 नवंबर 1835 को फ्लोरिडा, जो अमेरिका में स्थित है, में हुआ था। ये अंग्रेजी के प्रसिद्ध लेखक और हास्य प्रिय व्यक्ति थे। इनका असली नाम सैमुअल क्लेमेंस था। इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं the adventures of Tom Sawyer और एडवेंचर्स ऑफ हकलबेरी फिन ना। अब पाठ परिचय। इस कहानी के माध्यम से यह बतलाया गया है कि बच्चे अपना काम करवाने के लिए कई प्रकार के बहाने, जिसको स्वांग भी कहते हैं, बनाते हैं। इस कहानी में टॉम सॉयर मुख्य नायक है, जो अपनी चतुराई से अपना काम दूसरे बच्चों से करवाता है और बदले में उनकी चीज़ें भी लेता है। कहानी को समझने के लिए आप इसमें जो है, इस पाठ में कुछ कठिन शब्द आए हैं, तो आसानी से कहानी समझ में आ जाए इसके लिए शब्दार्थ पर ध्यान देंगे। पहले शब्दार्थ पढ़ेंगे। यहाँ है उम्मीद, उम्मीद का आशा, सहानुभूति, हमदर्दी, मनुहार, प्रार्थना, विनम्रता, सरलता, अनुरोध, विनती, उल्लास, खुशी, विजय, जीत, आँखें तरेरना, गुस्सा दिखाना, आश्चर्य, हैरानी। अब चलिए कहानी शुरू करते हैं। ये कहानी जो है एक नटखट बालक, नटखट छोटा सा बालक टॉम नामक बालक है, जो बहुत ही नटखट है और वह अपनी बूढ़ी मौसी पॉली के साथ रहता है और अपने शरारतों से उन्हें तंग भी किया करता है। लेकिन उनकी टॉम की चतुराई को देखकर जो है पॉली मौसी के होठों पर कभी-कभी मुस्कान भी आ जाती है। नटखट है फिर भी उसकी चतुरा चतुराई को देखकर मौसी खुश हो जाती है। एक दिन जो है मौसी का धैर्य जवाब दे गया और वह बदले में शायद ने ये जो है टॉम को उसकी शैतानी के लिए सज़ा सुना दी। सज़ा दी, चार दीवारी की पुताई करने का काम उसको सौंप दिया गया। और उस दिन जो था, दिन शनिवार था और सुबह सुबह ही गुनगुने धूप निकले थे। टॉम जो है अफसोस कर रहा था कि काश आज का दिन जो है इतना सुहावना है और इस सुहावने मौसम में मैं आज पुताई करने के लिए जा रहा हूँ, ये तो खेलने का दिन है। लेकिन उसे जो है वो काम, सजा रूपी जो काम मिला था मौसी ने जो काम दी थी उसे तो करना ही था, इसलिए वो क्या हुआ कि हाथ में सफ़ेदी की बाल्टी और ब्रश लेकर जैसे ही निकलता है तो तभी क्या होता है कि घर का एक नौकर जिम जिम बाल्टी लेकर पानी भरने के लिए वहाँ आता है और वह जिम को देखकर बोल, टॉम बोलता है कि जिम, अगर तुम मेरा यह काम कर दोगे तो ये सफाई वाला पुताई वाला, दीवार की पुताई वाला काम कर दोगे तो बदले में मैं तुम्हारा पानी भर कर ला दूँगा। लेकिन जिम तो मना कर देता है, लेकिन बहुत कहने पर जो है ये जिम तैयार हो जाता है और जैसे ही पुताई का बाल्टी लेकर और ब्रश लेकर आगे बढ़ता है तभी उसे पॉली मौसी आती दिखाई देती है और बाल्टी को रखकर वो भाग जाता है। फिर टॉम उदास हो जाता है, लेकिन वो उसका अपना उम्मीद जो है वो ख़त्म नहीं होने देता है। कुछ देर के बाद क्या देखता है कि बेन रोजर्स सेब खाता हुआ स्टीमर चलाने की नकल करता हुआ उछलता कूदता उसके पास आता है और कहता है, वही ये जो है बड़ी ही सहानुभूतिपूर्ण कहता है कि अरे टॉम, आज तो तुम्हें काम करना पड़ रहा है। लेकिन ये टॉम कहता, हंसकर कहता है कि इसे तुम काम कह रहे हो, चूँकि टॉम जो है वो बहुत ही चतुर बालक है। तो सोचा कैसे इसको फंसाऊं, यानी कि कैसे इसको अपने बातों में उलझाऊं ताकि यह ये काम करने में हाँ ये सहायता मदद करे, ये करेगा। तो इसीलिए वो हंसकर कहता है, इसे तुम काम कर कहते हो, ये तो ऐसा मौका तो कभी कभी आता है, सो इसे करने में बहुत ही मज़ा आता है। अब जो है बेन सोचने लगता है कि काश मुझे भी यह मौका मिल जाए, मैं भी चार दीवारी की पुताई थोड़ा सा कर लूँ। लेकिन वो जैसे ही टॉम को कहता है कि टॉम मुझे भी पुताई करने दो, तो टॉम उसे मना कर देता है, कहता है कि नहीं। वो अब नखरे दिखा रहा था, उसे अपनी बातों में उलझा रहा था, इसीलिए वो नखरे दिखाता हुआ बोला बोलता है कि नहीं नहीं, मौसी देखेगी तो डांटेगी, इसीलिए मैं तुमको यह काम नहीं दे सकता हूँ। यह फिर उस विनती करने लगता है कि अगर तुम मुझे काम दोगे तो बदले में मैं तो तुमको अपना सेब दूँगा, सो तुम मुझे थोड़ा सा पुताई करने दो। तो टॉम कहता है कि कहीं कुछ गड़बड़ हो गई तो मौसी जो है मुझे ही डांटेगी। तो ये बेन कहता है कि कुछ भी गड़बड़ नहीं होगा, मैं बहुत ही सावधानी पूर्वक पुताई करूँगा। तो टॉम मान जाता है और ब्रश जो है को बेन को सौंप कर और सेब लेकर वह एक जगह जाकर बैठ जाता है। तभी क्या होता है कि, कि कुछ और बाल बच्चे जो हैं वहाँ आते हैं और सब टॉम को चिढ़ाने की कोशिश करते हैं, लेकिन टॉम जो है अपनी चतुर बातों से सभी बच्चों को अपने फंसा लेता है और उसे ऐसे फंसाता है ताकि वो मदद करे, दीवार की पुताई करने में मदद करे। अब क्या होता है कि सारे बच्चे जो हैं पुताई करने के लिए ललायित हो उठते हैं और अपने अपना बहुमूल्य सामान जो बच्चों के पास होता है छोटा छोटा खेलने का सामान जो होता है, है सो उसे सौंप देता है सब, जैसे कि चाक के टुकड़े, कांच की चूड़ियाँ, चाकू का हैंडल, कुत्ते का पत्ता, नीली शीशी का टुकड़ा, ये सब बचपन में बहुत ही बहुमूल्य लगता है। तो सारे बच्चे जो हैं अपनी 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 वस्तुएँ उसे सौंप देता है और बदले में चार दीवारी की पुताई करने के लिए कहता है। तो ये टॉम सबको आदेश देता है कि देखो पुताई सही ढंग से होन, होनी चाहिए, कहीं भी कुछ भी गड़बड़ नहीं होना चाहिए। तो सभी बच्चे मान जाते हैं। अब ऐसा आ, ये ऐसा समय आता है कि एक बच्चे थक जाते हैं तो दूसरे बच्चे पुताई में लग जाते हैं, फिर दूसरा थकता है तो तीसरा, इस तरह से एक बार नहीं तीन बार चार दीवारी की बहुत ही सुंदर ढंग से पुताई कर दिया जाता है। और जब पुताई पुताई खत्म होने के बाद सभी बच्चे सभी बच्चे खुश होकर मौसी के पास जाता है और उल्लास भरे स्वर में खेलने की अनुमति माँगता है। लेकिन मौसी जो है वो कहती है कि नहीं, पहले काम पूरा करो, यानी कि पूरी चार दीवारी को पुताई कर दो, उसके बाद ही जाना। टॉम कहता है कि मौसी मैं झूठ नहीं बोलता, पूरे चार दीवारी की पुताई हो गई है, अगर विश्वास नहीं हो तो चलकर देखो। मौसी जब चार चार दीवारी को देखती है तो खुशी से उसकी आ, उसकी आँखें जो है खुशी से मौसी की आँखें आश्चर्य से खुली की खुली रह जाती है। उन्हें तो विश्वास ही नहीं होता आ, हो रहा था कि टॉम ने इतनी सफाई से इतना सुंदर ढंग से चार दीवारी की पुताई की है। और टॉम ये जो मौसी के मौसी जो है प्यार से टॉम को सह सहलाती है और पीठ थपथपाती है और उन्हें जो है एक टॉम को ये सेब देती है, एक बढ़िया सा सेब निकाल कर देती है और उन्हें गले से फिर लगाती है और खेलने की आज्ञा देती है। सभी बच्चे खेलने चले जाते हैं। ये कहानी, इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें बुद्धिमत्ता से अगर हम कोई अपनी बुद्धिमानी का उपयोग करते हैं तो कठिन कार्य भी आसानी से कर सकते हैं। और अगर मीठी जो है मधुर वचन अगर हम धैर्य धारण करते हैं और मधुर वचन बोलते हैं तो दूसरे भी बच्चे भी जिस तरह से टॉम ये जो है टॉम को टॉम के दोस्तों ने उन उसका साथ दिया, ऐसे ही दूसरे बच्चे भी सहयोग करने के लिए तत्पर हो जाते हैं। धन्यवाद।